हेलो ट्रेडर्स, तो वेलकम, स्वागत है आपका आज की इस नई वीडियो में। मैं हूं हर्ष और आज हम बात करने वाले हैं fr33 strategy के बारे में। तो एक बात मैं आपको बता दूं, ये जो स्ट्रेटजी है ये घनश्याम सर ने बनाई है, लेकिन कुछ भाइयों के कमेंट्स आ रहे हैं कि सर ये स्ट्रेटजी हमें समझ नहीं आई है, तो क्या आप इसे समझा सकते हो या फिर स्ट्रेटजी को यूज कैसे करते हैं, तो वो सब कुछ मैं आपको डिटेल में समझाने वाला हूँ। लेकिन ये स्ट्रेटजी बहुत ही अच्छी है, बहुत ही अच्छा यहाँ पे काम करती है और Profit भी आपको बहुत अच्छा देती है। ये स्ट्रेटजी ऑटोमेटिक आपको एक टारगेट देगी, ऑटोमेटिक एक सपोर्ट देगी, आपको ये बताएगी कि आपका स्टॉप लॉस कितना है और टारगेट कितना है। तो ये स्ट्रेटजी घनश्याम सर की है, तो उन्हीं को इसका क्रेडिट जाता है। तो शुरू करते हैं स्ट्रेटजी के बारे में। स्ट्रेटजी को यूज कैसे करना है, ठीक है। सबसे सिंपल रूल्स हैं इसके। वन मिनट का आपको टाइम फ्रेम लगा लेना है, ठीक है। वन मिनट के टाइम फ्रेम पे एक फिबोनाची आपको लगाना है। फिबोनाची में आपको सेटिंग्स भी बता दूंगा, सेटिंग्स में कुछ परिवर्तन करने हैं। वन मिनट के टाइम फ्रेम पे दो बजे के बाद, ठीक है, ये घनश्याम सर की स्ट्रेटजी है तो रूल्स भी उन्हीं के रहने वाले हैं। दो बजे के बाद ये स्ट्रेटजी आपको यूज करनी है। दो बजे के बाद आपको या तो मतलब कि एक मूवमेंट ऊपर से मान के चलते हैं, मार्केट ऊपर गया है, ठीक है, ऊपर से कोई मूवमेंट, ठीक है, ये मान के चलते हैं यहाँ पे एक बज गया, डेढ़ बज गया, अभी मार्केट नीचे आ रहा है, ठीक है, अभी कहीं पे दो बज चुके हैं और मूवमेंट सौ पॉइंट से ज़्यादा आ चुकी है, ठीक है, मान के चलते हैं ये, ठीक है। यहाँ पे मैं दोबारा से दिखाता हूँ कि मार्केट यहाँ से आ रहा है, ठीक है, तो यहाँ पे दो बज चुके हैं, मार्केट नीचे से ऊपर गया और मार्केट ने एक मूवमेंट नीचे की साइड में दिया है। ये क्या है, हाई एंड करेक्शन, ठीक है। मार्केट ने एक इम्पल बनाया, एक करेक्शन लिया, मार्केट ऊपर गया और एक नीचे करेक्शन करने नीचे आया, तो करेक्शन होना चाहिए दो बजे के बाद, ठीक है। दो बजे के बाद एक करेक्शन लेगा मार्केट, वो जो करेक्शन है वो सौ से एक सौ बीस पॉइंट कम से कम मिनिमम होना चाहिए, ठीक है, कम से कम सौ से एक सौ बीस पॉइंट होना चाहिए, सौ से कम नहीं होना चाहिए। पचानवे हो जाए, ठीक है, नब्बे हो जाए, लेकिन ऐसा नहीं है कि नब्बे से आप अस्सी करते जाओ, सत्तर करते जाओ, हर जगह ये काम नहीं करेगी। सौ से एक सौ बीस पॉइंट आपके लिए होने चाहिए, तभी ये स्ट्रेटजी अच्छा काम करती है। मार्केट कहीं पे ऊपर जाएगा, दो बजे के बाद एक करेक्शन आएगा, करेक्शन जब आएगा तब हमें वो फिबोनाची यूज करना है। तो फिबोनाची यूज कैसे करना है, ये मैंने फिबोनाची यहाँ से उठाया, हाई टू लो हमने मार्क किया, ये हाई टू लो हमने मार्क किया और ऐसे लगा के हमने छोड़ दिया, ठीक है। ये हमने फिबोनाची एग्जैक्ट ड्रॉ कर दिया है। अब यहाँ पे देखिए काम कैसे करती है ये, ठीक है। इसकी जो सेटिंग है फिबोनाची की, यहाँ पे देखिए मैंने सेटिंग्स कैसे की हैं, सिर्फ यहाँ पे जीरो है और यहाँ पे थर्टी थ्री है और ये एट्टी एट है, ठीक है। तीन पॉइंट्स को ही आपको चुनना है, चौथा पॉइंट कोई भी नहीं होना चाहिए।
तो आगे बढ़ने से पहले मैं बताना चाहूँगा भाई, अगर आप बिगिनर हैं, अगर आप हज़ार दो हज़ार रुपये से चार हज़ार रुपये से trading शुरू करना चाहते हैं, आपके पास बड़ी कैपिटल नहीं है लेकिन आप चाहते हैं कि बड़ी क्वांटिटी बाई करें, ये जो मैंने आपके सामने ओपन किया हुआ है ये आस्था ट्रेड है, ठीक है। ये मोबाइल में भी ऐसे ही खुलता है, ये लैपटॉप में कंप्यूटर में आपके सामने ऐसे ही खुलेगा। इसमें आप डबल चार्ट एक साथ लगा सकते हैं, ठीक है। मैंने यहाँ पे Bank nifty का चार्ट लगाया हुआ है और इधर मैंने Bank nifty के प्रीमियम का चार्ट लगाया हुआ है। इसमें सबसे बड़ा दूसरा फायदा ये है कि ये आपको पाँच गुना मार्जिन दे रहा है, ठीक है। पाँच गुना मार्जिन का मतलब है जिस लॉट को आप दस हज़ार रुपये में बाई करोगे, चार सौ रुपये के प्रीमियम के लॉट को अगर आप बाई करना चाहोगे दस हज़ार रुपये आपको देना पड़ेगा। तो पाँच गुने मार्जिन का मतलब है वो लॉट आपको सिर्फ दो हज़ार रुपये में मिल जाएगा, ठीक है। तो अगर आपके पास में सिर्फ दो हज़ार रुपये है ना, तो आप in the money at the money पे भी आप ट्रेड कर सकते हैं, क्योंकि दो हज़ार रुपये में आप केवल आउट ऑफ द मनी में ही ट्रेड कर पाते हैं। तो दो हज़ार रुपये में आप इन द मनी भी ट्रेड कर सकते हैं। ब्रोकरेज चार्ज इसमें बिल्कुल बराबर है जैसा कि और ब्रोकर्स में लगता है। और अकाउंट ओपनिंग की बात करें तो अकाउंट ओपनिंग बिल्कुल जीरो है, ठीक है। अकाउंट ओपनिंग का कोई भी चार्ज आपको नहीं देना है। तो अगर आप इसमें अकाउंट ओपन करना चाहते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया, अकाउंट ओपन करा सकते हैं, अकाउंट ओपनिंग बिल्कुल फ्री है।
तो इसकी सेटिंग सेट कैसे करनी है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये फिबोनाची में मैं गया और फिबोनाची में सेटिंग्स में गया। सेटिंग्स में जा जाके आपको सभी टिक्स, जो भी टिक्स इसमें लग रहे हैं ना, ये सभी टिक्स को आपको अनडू कर देना है, ठीक है। और यहाँ पर आपको ये 33 कर देना है, किसी को भी कर सकते हैं एडिट करके आप। तो 33 कर देना है, एक, एक 88 कर देना है और 161, ठीक है, इसको आप कर सकते हैं। चौथा आपका जीरो है, ठीक है। चार ही लेवल्स रहेंगे, तीन रखें तो भी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन चार करें तो चार कर सकते हैं, ठीक है। तीन कौन से, जीरो, थर्टी थ्री और एटी एट, तीन ही काफ़ी हैं। तो इसको सेव कर लेना, ओके। तो ये मैंने सेव कर दिया। अभी यहाँ पे लेवल्स को समझिए और यहाँ पे कैसे यूज करना है, कैसे स्टॉप लॉस लगाना है, सब कुछ मैं आपको डिटेल में समझाऊंगा। तो वीडियो में बने रहिए, स्किप करने की कोशिश मत करना। अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करके जाना, ठीक है। अभी यहाँ पे देखिए कि जब हमने हाई टू लो हमने मार्क किया, हाई टू लो मार्क क्यों किया, मार्केट ऊपर जा रहा था, उसने करेक्शन लिया, ठीक है। और जो करेक्शन है यहाँ पर देखिए लगभग अंदाज़ा लगाते हैं 920 से यहाँ पर देखिए 720, ठीक है, 200 पॉइंट का ये करेक्शन है, ठीक है। तो 200 पॉइंट पे ये बेटर, सबसे बेस्ट काम करेगी, मतलब कि जितना हाई रहेगा उतना अच्छा रहेगा, लेकिन मिनिमम 100 से 120 पॉइंट तो होना चाहिए। तो आपके सामने जो लेवल है 33 का, ठीक है, ये 33 का जो लेवल है यहाँ पे, इस लेवल को ये ब्रेक करना चाहिए। वन मिनट का टाइम फ्रेम हमने लगाया है। जब इसको ये ब्रेक करेगा तो स्टॉप लॉस रहेगा हमारा ये जीरो वाला लेवल, ठीक है। स्टॉप लॉस ये ऑटोमेटिक दे रहा है, ये आपको स्टॉप लॉस यहाँ पर देना है आपको, और टारगेट रहेगा 88, ठीक है। 88 आपका टारगेट है, स्टॉप लॉस है आपका ये जीरो लेवल, ठीक है। जैसे ही 33 का यहाँ पे ब्रेकआउट होगा, 88 आपका टारगेट है और ये आपका स्टॉप लॉस है, ठीक है। तो टारगेट यहाँ पे देखिए, यहाँ पे लगभग आपको one is to one point five आपको कम से कम टारगेट आपको मिल रहा है। वन इस टू टू तो नहीं है, लेकिन one is to one point five आपको टारगेट मिल रहा है और ये स्ट्रेटजी काम अच्छा करती है, ये चीज़ सही है, ठीक है। तो बैक टेस्ट करके दिखा देता हूँ मैं आपको, ताकि आपको बेटर समझ में आए। तो दो मिनट के बाद की ही मूवमेंट यहाँ पे पकड़नी है, दूसरी कोई मूवमेंट हमें नहीं देखनी है। अगर स्ट्रेटजी बनेगी तो अच्छा है, नहीं बनेगी तो नहीं बनेगी, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखिए ये एक मूवमेंट ऊपर की साइड में आई है, ठीक है। ज़रूरी नहीं है कि हर दिन आपको 100 से 150 पॉइंट की मूवमेंट कहीं पे मिले, ना मिले तो ज़रूरी नहीं है उसे यूज करना, ठीक है। नहीं मिले, बनेगा तो करेंगे, नहीं बनेगा तो नहीं करेंगे, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, ज़रूरी नहीं है हर जगह पे उसे घुसेड़ना है, ठीक है। आपको अगर दिखता है कि हाँ मूवमेंट आ चुका है ढाई बजे के बाद, दो बजे के बाद में, तो आपको ये अप्लाई करना है। तो ये मैंने अप्लाई कर दिया यहाँ पे।
अब यहाँ पे देखिए आप कितना एग्जैक्ट ये ड्रॉ किया है मैंने। 33 का जैसे ही यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ है, स्टॉप लॉस है आपका जीरो वाला लेवल, ठीक है, स्टॉप लॉस आपका जीरो वाला लेवल, टारगेट है आपका 88 और ईजिली आपको ये टारगेट भी मिला है, ईजिली बहुत आसानी से आपको ये टारगेट भी मिला है, ठीक है। तो ऐसे आप इसे यूज कर सकते हैं। ये भी बैक टेस्ट और भी आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर देखें तो मूवमेंट यहाँ पे कोई भी आए, ठीक है, दो बजे से पहले, ये यहाँ पे दो बज रहे हैं, अभी दो बजे से पहले कोई भी मूवमेंट आ रही है वो हमें यूज नहीं करनी है, ये रूल है इसमें। तो ये रूल्स को आप यहाँ पे देख सकते हैं, तो इन रूल्स को आपको फॉलो करना ही होगा। आगे चलते हैं, यहाँ पे क्या कोई मूवमेंट आई है जो दो बजे के बाद है, ठीक है, दो बजे के बाद की मूवमेंट होनी चाहिए। अब दो बजे के बाद मूवमेंट आई है, यहाँ पे देखिए, अब दो बजे के बाद मूवमेंट आई है तो हम इसे कितना भी एक्सटेंड कर लें, यहाँ पे कोई करेक्शन आया ही नहीं है, तो यहाँ पे ये अप्लाई नहीं हो सकती है। अप्लाई करेंगे भी, जैसे ऊपर से हाई से मार्क हम नीचे कर भी दें तो यहाँ से ये थर्टी थ्री को ये ब्रेकआउट करेगा ही नहीं, तो मूवमेंट आएगी कहाँ से। बाकी मूवमेंट अगर पहले आ जाती है, देखिए यहाँ पे कि घनश्याम सर का जो रूल है वो ये है कि दो बजे से बाद की ही बात की है। घनश्याम सर ने जो रूल बनाया है वो है कि दो बजे के बाद ही इसे अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन मैं इसे अप्लाई दो बजे से पहले भी करके अगर देखूं तो जैसे कि यहाँ पे देखिए थर्टी थ्री को यहाँ पे ब्रेकआउट तो यहाँ पे किया तो फेक ब्रेकआउट हो गया एक बार, दोबारा में ब्रेकआउट किया है तो स्टॉप लॉस यहाँ के लगा के देख सकते हैं, टारगेट भी आपको हिट हुआ है। तो शायद ये ब्रेकआउट हो सकता है या फिर कुछ रूल्स उन्होंने इसी वजह से सोच के बनाए हैं कि भाई आपके यहाँ पे लॉसेज के चांस बढ़ सकते हैं अगर हम पहले इसे यूज करेंगे तो, मे बी चांस तो ऐसा ही कुछ है। तो यहाँ पे मैं फिबोनाची आपके सामने अप्लाई कर देता हूँ। ये मैंने लो टू हाई इसे मार्क किया, ओके। तो यहाँ पे आप देखिए कि जैसे ही इसने थर्टी थ्री को यहाँ पे ब्रेक किया है थर्ड, और स्टॉप लॉस है आपका जीरो वाला लेवल और टारगेट आपका ईजिली, ठीक है, पाँच दस मिनट में ही इसने टारगेट को हिट किया आपका। तो टारगेट आपको तभी मिलेगा जब ये दो बजे के बाद की मूवमेंट आपके सामने आएगी।
जो लोग एम स्टॉक के बारे में नहीं जानते हैं भाई उनको मैं बता दूं, यहाँ पर trading करने पर आपको ब्रोकरेज चार्ज जीरो लगेगा, मतलब कि एक रुपये का भी आपको ब्रोकरेज चार्ज नहीं देना होगा। लेकिन यहाँ पे अकाउंट ओपनिंग फीस जो है वो है आपकी ट्रिपल नाइन की, नौ सौ निन्यानवे रुपये पे करने के बाद आपका जो अकाउंट ओपन होगा उसमें आपका एक रुपये का भी ब्रोकरेज चार्ज नहीं लगेगा। भाई सभी ब्रोकर्स में बीस रुपये पर ट्रेड आपको चार्ज देना पड़ता है। और हमारा रोजाना का कम से कम कम से कम भाई दो सौ, तीन सौ, चार सौ रुपये, पाँच सौ रुपये हो सकता है, कभी कभी हम पंद्रह सौ रुपये तक का भी ब्रोकरेज चार्ज दे देते हैं एक दिन में। ऐसा नहीं है कि आपको इंट्राडे में नहीं देना, trading में नहीं देना, भाई डिलीवरी फ्यूचर कहीं भी आप trading कीजिए। तो यहाँ पर आप देखिए निफ्टी आपको मिल जाएगा, Bank nifty मिल जाएगा, निफ्टी हंड्रेड, निफ्टी टू हंड्रेड, मतलब कि यहाँ पे आपको सारे इंडेक्सेज एक ही लाइन में लगे हुए मिल जाएंगे। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट यहाँ पे ये है कि भाई आपको ग्लोबल इंडेक्सेज यहाँ पे एक ही लाइन में लगे हुए मिल रहे हैं कि ग्लोबल मार्केट में क्या हो रहा है। आप लोगों ने देखा होगा भाई बड़े-बड़े ट्रेडर्स जो होते हैं वो ग्लोबल मार्केट को देखते हैं कि ग्लोबल मार्केट क्या कर रहा है। तो ग्लोबल मार्केट को देखकर आप अंदाजा लगा सकते हैं मार्केट कौन सी साइड में जाने वाला है। तो अगर आप ब्रोकरेज से परेशान हैं, ब्रोकरेज दे देकर थक गए हैं भाई, रोजाना दो सौ, तीन सौ, पाँच सौ का ब्रोकरेज आप देते हो, तो एक बार में आप नौ सौ निन्यानवे रुपये का अकाउंट ओपन करा के आप एक ही बार में फ्री हो सकते हैं अपने जीवन भर के ब्रोकरेज से।
तो जो भी अकाउंट ओपन करना चाहते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में मैंने डाल दी है, आप अकाउंट ओपन करा सकते हैं।
तो सबसे मेन चीज़ एक और मैं आपको बताऊं कि सबसे अच्छी बात इसमें यह है कि ये आपको एक स्टॉप लॉस बता रही है, आपको एंट्री बता रही है और आपको टारगेट भी दे रही है और सेकंड टारगेट भी दे रही है, सेकंड टारगेट भी हिट होता है, ठीक है। जब फर्स्ट टारगेट से ये निकलता है तो सेकंड टारगेट भी हिट हो रहा है, तो कितना अच्छा Profit दे रही है ये मेन चीज़ है इसमें। और कुछ रूल्स भी हैं जो आपको अभी पता नहीं है, वो मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ, ठीक है। मैंने यहाँ पे ऑलरेडी यहाँ पे ड्रॉ किए हुए हैं, तो यहाँ पे आप देखिए मैंने यहाँ से हाई टू लो जैसे ही मैंने यहाँ पे मार्क किया है। तो एक चीज़ आपको ध्यान में रखनी है कि सर ने बोला है, घनश्याम सर ने कितनी मेहनत से ये स्ट्रेटजी बनाई है, उन्होंने कितना अच्छे से इसको एनालाइज किया है कि दो बजे से पहले ये अप्लाई नहीं करनी है, क्योंकि दो बजे से पहले देखिए यहाँ पे मैंने लो मार्क किया तो जैसे ही थर्टी थ्री को इसने ब्रेकआउट किया, यहाँ पे अगर आप एंट्री लेते हो तो मार्केट तुरंत नीचे आया, ठीक है। एसएल तो हिट नहीं हुआ है, फिर भी ये एक फेक ब्रेकआउट यहाँ पे दिखाया। उसके बाद दो बजे के बाद जैसे ही मूवमेंट आई है तुरंत मार्केट ऊपर गया है, फर्स्ट टारगेट आपको हिट हुआ है और सेकंड टारगेट भी लगभग हिट हुआ है, ठीक है। तो ये एक मेन चीज़ है, यहाँ पे मेन रोल है इस स्ट्रेटजी का कि दो बजे से पहले ये अप्लाई करने के लिए नहीं बनी है, दो बजे के बाद ही मूवमेंट आती है और आपको Profit देगी। तो सर के लिए बहुत बहुत धन्यवाद है कि घनश्याम सर ने इतना मेहनत किया और आपके लिए ये एक स्ट्रेटजी ऐसी बनाई है। यहाँ पर भी देखिए आप, दो बजे के बाद की मूवमेंट है, जैसे ही हाई टू लो हमने मार्क किया, थर्टी थ्री को जैसे ही ब्रेकआउट किया है, ब्रेकआउट करते ही पहला टारगेट हिट एंड दूसरा टारगेट भी हिट इसने किया है। तो जिन्होंने भी कमेंट की थी कि भाई इस स्ट्रेटजी के बारे में बताइए और डिटेल में समझाने की कोशिश कीजिए, तो इसमें डिटेल में इतना ही है बस कि वन मिनट टाइम फ्रेम आपको यूज करना। वन मिनट क्यों यूज कर रहे हैं? वन मिनट इसलिए यूज कर रहे हैं ताकि हमें एंट्री एक बेटर मिले, ठीक है। पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे एक ही candle इतनी बड़ी बन जाएगी और आपकी मूवमेंट जो होगी वो निकल चुकी होगी, इसलिए वन मिनट का टाइम फ्रेम हमने यूज किया है। जैसे ही ब्रेकआउट होगा तुरंत हम एंट्री ले लें वन मिनट पे, और पाँच मिनट में तो ये ऑलरेडी Profit दे चुकी होगी। तो इतनी फास्ट ये स्ट्रेटजी है, पाँच मिनट में ही आपको Profit देगी। तो वन मिनट आपको यूज करना है। दूसरा रूल ये है कि आपको दो बजे से पहले आपको इसे यूज नहीं करना है। तीसरा रूल इसमें सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि आपको सौ से एक सौ बीस पॉइंट ही कम से कम करेक्शन चाहिए, ठीक है। कम से कम सौ से एक सौ बीस पॉइंट का करेक्शन चाहिए ही आपको, तभी ये स्ट्रेटजी वर्क करेगी। ऐसा नहीं है पचास पॉइंट का मूवमेंट आ गया आपने फिबोनाची ड्रॉ कर दिया, ऐसा नहीं करना है। तो उम्मीद करता हूँ आज की इस वीडियो से आपको काफ़ी कुछ सीखने के लिए मिला होगा और ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दें। आज की वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।